Hello everyone, welcome to your channel electrical Padhai. आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे वीडियो लेके आई हूँ कि टिप्स क्या है electrical Wiring करने के लिए। कई बार हम wiring करते हैं लेकिन कुछ दिनों बाद ही वो wiring जल जाती है, ख़राब हो जाती है। उसमें क्या मिस्टेक्स हम करते हैं और क्या टिप्स हैं जिसका आपको ध्यान रखना चाहिए wiring करते समय, वो टिप्स आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। सो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा वीडियो को पूरा समझने के लिए। चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट पॉइंट होता है हमारा पावर टेस्ट, जिसे हम electrical इलेक्ट्रिसिटी चेक भी बोलते हैं। इसका मतलब क्या है कि जिस वायर पे हम काम कर रहे हैं उसको सबसे पहले हमने चेक करना है कि कहीं उसमें से कोई भी करंट आ तो नहीं रहा है, उसमें करंट पासेज हो रही है कि नहीं हो रही है। किसी भी लाइन टेस्टर की हेल्प से आप उसको चेक कर सकते हो। और आपको सिर्फ उस सर्किट का ऑफ नहीं करना है, सर्किट आप सारा का सारा ऑफ कर दीजिए। हो सकता है कि उस साइड की सप्लाई कहीं और से भी आ रही हो, तो इस बात का ध्यान रखने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है कि आपकी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो आपको चेक करनी है कि उस सर्किट में कोई भी आपकी इलेक्ट्रिसिटी पास ना हो रही हो जब आप उस पर काम कर रहे हो। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आपको भी चांसेस हैं कि आपको भी शॉक लग सकता है। तो इस कंडीशन से बचने के लिए आपको सारे की सारी पावर है जो शट ऑफ कर देनी चाहिए। चलिए बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा एम्पियर रेटिंग। हमारे घर पे जितने भी इक्विपमेंट्स होते हैं उनकी अलग-अलग एम्पियर रेटिंग्स होती हैं और सारे के सारे घर का जितना भी सामान होता है, हमारे इक्विपमेंट्स होते हैं, वो किसकी हेल्प से चलते हैं? या तो वो सॉकेट की हेल्प से चलते हैं या फिर वो चलते हैं हमारे स्विच की हेल्प से, है ना। तो सबसे पहले हमें क्या फाइंड करना होता है कि हमारे जितने एम्पियर का हमारा इक्विपमेंट लगना है हमारे सॉकेट के ऊपर, तो हमें सबसे पहले उस रेटिंग के अकॉर्डिंग ही हमारे सॉकेट्स एम्प्लॉय करने चाहिए। अगर ऐसा नहीं होगा तो वो जल जाएंगे, हमारी उसके साथ wiring भी डैमेज हो सकती है और आग भी लग सकती है। इसीलिए wiring करते समय सबसे पहले जो आपको चीज़ चेक करनी है वो है एम्पियर रेटिंग क्या है हमारे अप्लायंस की, हमारे इक्विपमेंट्स की। उसी अकॉर्डिंग हमें स्विचेस और सॉकेट्स लगाने चाहिए। थर्ड पॉइंट है हमारा ग्राउंडिंग वायर। इसका मतलब क्या है कि हमें जो है हमारी वायर है वो ग्राउंड करनी चाहिए। हमारी जो भी आपको नई इक्विपमेंट देखा होगा, कोई भी आपने सॉकेट देखा होगा, उसमें थ्री पिन्स होती हैं। थ्री पिन्स में से हमारी एक पिन जो रहती है वो ग्राउंडिंग के लिए होती है। और जिस भी हमारे इक्विपमेंट में, लाइक हमारे रेफ्रिजरेटर में या फिर हमारे गीज़र में या फिर हमारी इलेक्ट्रिक जो आयरन होती है, उनमें थ्री जो होते हैं पिन्स होती हैं। इसका मतलब है कि उसके लिए जो ग्राउंडिंग है वो नेसेसरी है। उससे क्या होता है, वो एक सेफ पाथ प्रोवाइड कर देता है और एक्स्ट्रा करंट को अर्थ की तरफ से निकाल देता है, हमारी बॉडी में से नहीं निकलता है वो करंट जो होता है। तो उससे क्या हो जाता है, हमें फ़ायदा हो जाता है, हमें शॉक लगने के चांसेस बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। इसीलिए हमें हमारे घर के जो भी इक्विपमेंट्स होते हैं उन्हें ग्राउंडिंग या अर्थिंग प्रोवाइड करनी ही चाहिए।
अर्थिंग होती है तो पाइप होती है और प्लेट होती है। अगर आप इसके बारे में पढ़ना चाहते हो, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा मेक टाइट कनेक्शंस। इसका मतलब है कि हमें टाइट कनेक्शंस बनाने की ज़रूरत है जब हम wiring करते हैं। जब हमने wiring कर दी तो उसको खींच के एक बार ट्राई ज़रूर करना चाहिए कि वो खुल तो नहीं रही है। हो सकता है कि आपने कनेक्शन कर दिया और बाद में आपने खींची वायर तो वो बॉक्स के अंदर ही खुल गई हो और वो आसपास के एरिया से कनेक्शन में आ गई हो, तो क्या होगा कि जब आप उसको टच करोगे तो आपको करंट जो होगा वो लग जाएगा। और इसमें क्या है कि आपको एक और चीज़ चेक करने की ज़रूरत होती है कि आपने जॉइंट्स जो डालने हैं वो अननेसेसरी जॉइंट्स नहीं डालने हैं। ये नहीं कि आपने छोटी-छोटी वायर्स एक साथ जोड़ के बड़ा कनेक्शन बनाना है, नहीं, जॉइंट्स तभी लगाने हैं जब उसकी ज़रूरत है। बिना मतलब कि हमने जॉइंट कोई भी नहीं लगाना है, वायर को बड़ा करने के लिए जॉइंट नहीं लगाना, उसकी जगह बड़ी वायर यूज़ करनी है, ठीक है। इससे भी एक्सीडेंट के काफ़ी चांसेस होते हैं वो एलिमिनेट हो जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा राइट वायर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, इसका बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत पड़ती है। मोस्टली लोग क्या करते हैं कि घर के सभी के सभी इक्विपमेंट्स को एक ही वायर डाल देते हैं, मतलब एक ही गेज की, एक ही स्टैंडर्ड की डाल देते हैं, लेकिन इक्विपमेंट्स की रेटिंग्स अलग-अलग है तो उसके हिसाब से वायर डालनी चाहिए। अगर वहाँ पे मोटी वायर की ज़रूरत है तो वहाँ पे मोटी डालिए, पतली की ज़रूरत है तो स्टैंडर्ड चेक करके डालिए कि वहाँ पे कितनी इक्विपमेंट की रेटिंग है, कि उसके हिसाब से वायर हमें डालने की ज़रूरत होनी चाहिए, ठीक है, उसी हिसाब से हमें वायर भी डालनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा क्लोज बॉक्स टाइट। जैसे कि आजकल हमारी जो wiring यूज़ की जा रही है वो कंडुइट wiring यूज़ की जा रही है और हमारा उसमें क्या होता है, एक वॉल में हमारा आयरन का गैंग बॉक्स होता है वो इंस्टॉल कर दिया जाता है, वो टाइट होना चाहिए। अगर वो टाइट नहीं होगा तो करंट पासेज क्या होगा, उससे शुरू हो जाएगा। अगर कोई वायर उसे टच करेगी तो अगर कोई भी ह्यूमन बीइंग उसके कंटैक्ट में आएगा तो उसे भी शॉक लग जाएगा। होप आप सभी को सभी के सभी पॉइंट समझ में आ गए होंगे। चाहें तो पेज का स्क्रीनशॉट लीजिए।
वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही में बेल आइकन दबाइएगा। एक बात और आपके लिए कि मैंने 10 सेकंड टीचिंग शुरू की है आप सभी के लिए, जिसमें मैं आपको 10 सेकंड में हर टॉपिक क्लियर कर रही हूँ। वो प्लेलिस्ट भी आप वॉच कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है और मुझे instagram पे फॉलो करना मत भूलिएगा। THANK YOU, मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो के साथ।